शमुएल भविश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याय तस तब शमुएल ने एक कुपी तेल लेकर उसके सीर पर उंडेला और उसे चूम कर कहा क्या इसका कारण यह नहीं कि यहवा ने अपने निजबहाग के उपर प्रधान होने को तेरा अमेशे किया है आज जब तू मेरे पास से चला जाएगा तब राहल की कबर के पास जो बिन्यामीन के देश के सिवाने पर सेलसह में हैं दो जन तुझे मिलेंगे और कहेंगे कि जिन गधियों को तू ढूनने गया था वे मिली है और सुन तेरा पिता गधियों की चिंता छोड़कर तुम्हारे कारण कोड़ता हुआ कहता है कि मैं अपने पुत्र के लिए क्या करूँ फिर वहां से आगे बढ़कर जब तू ताबोर के बांज बुक्ष के पास बहुचेगा तब वहां तीन जन परविश्वर के पास बेतल को जाते हुए तुझे मिलेंगे जिन में से एक तो बकरी के तीन बच्चे और दूसरा तीन रोटी और तीसरा एक कुपा दाक मधो लिये होगा और वे तेरा कुशल पुचेंगे और तुझे दो रोटी देंगे और तू उन्हें उनके हाथ से ले लेना तब तू परमिश्वर के पहाड़ पर पहुचेंगा जहां पलिष्टियों की चौकी है और जब तू वहाँ नगर में प्रवेश करें तब नबियों का एक दल उचे स्थान से उतरता हुआ तुझे मिलेगा और उनके आगे सितार, डप, पांसुली और विना होंगे और वे नबूवत करते होंगे तब यहवा का आत्मा तुझ पर बल से उतरेगा और तू उनके साथ होकर नबूवत करने लगेगा और तू परिवर्तित होकर और ही मनुष्य हो जाएगा और जब ये चिन्धा तुझे देख पड़ेंगे तब जो काम करने का आउसर तुझे मिले उसमें लग जाना क्योंकि परमेश्वर तेरे संग रहेगा और तू मुझ से पहले किलगाल को जाना और मैं होमबली और मेलबली चड़ाने के लिए तेरे पास आऊँगा तू साथ दिन तक मेरी पाठ जो होते रहना तब मैं तेरे पास पहुचकर तुझे बताऊँगा कि तुझको क्या क्या करना है जो ही उसने शमुल के पास से जाने को पीठ फेरी जो ही परमेश्वर ने उसके मन को परिवर्टन किया और वे सब चिन्न उसी दिन प्रगट होए जब वे उधर उस पहाड के पास आये तब नबियों का एक दल उसको मिला और परमेश्वर का आत्मा उस पर बल से उत्रा और वह उनके बीच में नबूवत करने लगा जब वुन सभोने जो उसे पहले से जानते थे यह देखा कि वह नबियों के बीच में नबूवत कर रहा है तब आपस में कहने लगे कि कीश के पुत्र को यह क्या हुआ क्या शावल भी नबियों में कहा है वहां के एक मनुष्य ने उत्तर दिया भला उनका बाप कौन है इस पर यह कहावत चलने लगी कि क्या शावल भी नबियों में कहा है जब वह नबूवत कर चुका तब उचे स्थान पर चड़ गया तब शावल के चचा ने उससे और उसके सेवक से पूछा कि तुम कहा गये थे उसने कहा हम तो गधियों को ढूनने गये थे और जब हमने देखा कि वह कही नहीं मिलती तब शमुईल के पास गये शावल के चचा ने कहा मुझे बता दे कि शावल ने तुम से क्या कहा शावल ने अपने चचा से कहा कि उसने हमें निश्चे करके बताया कि गधिया मिल गई परन्तु जो बात शमुईल के राज्य के विशय में कही थी वहां उसने उससे उनको न बताये तब शम्वेल ने प्रजा के लोगों को मिस्पा में यहवा के पास बुलाया तब उसने इस्राइलियों से कहा इस्राल का परमिश्वर यहवा यो कहता है कि मैं तो इस्राइल को मिस्र देश से निकालाया और तुमको विश्रियों के हाथ से और उन सब राज्यों के हाथ से जो तुम पर अधेर करते थे छुडाया है परन्तु तुमने आज अपने परमिश्र को जो सब विपत्यों और कष्टों से तुम्हारा छुडाने वाला है तुछ जाना और उससे कहा है कि हम पर राजा नियुक्त कर दे इसलिए अग तुम गोत्र गोत्र और हजार हजार करके यहवा के सामने खड़े हो जाओ तब शमुवेव सारे इसराइली गोत्रियों को समिपलाया और चिठी बिन्यामिन के नाम पर निकली तब वह बिन्यामिन के गोत्र को कूल कूल करके समिपलाया और चिठी मत्री के कूल के नाम पर निकली फिर चिठी कीश के पुत्र शाओल के नाम पर निकली और जब वह ढू ना गया तब न मिला तब उन्होंने फिर यहवा से पूछा क्या यहां कोई और आने वाला है यहवा ने कहां हां सुनो वह सामान के बीच में छिपा हुआ है तब वह दवड कर उसे वहां से लाए और वह लोगों के बीच में खड़ा हुआ और वह कांधे से सीर तक सब लोगो कि तुमने यहवा के चुने हुए को देखा है कि सारे लोगों में कोई उसके बराबर नहीं तब सब लोग ललकार कर बोल उठे राजा चिरंजीव रहे तब शमुएल ने लोगों से राजनीति का वर्नन किया और उसे पुस्तक में लिखकर यहवा के आगे रख दिया और अपने अपने घर जाने को विदा किया और शावूल गिबा को अपने घर चला गया और उसके साथ एक दल भी गया जिनके मन को परमिश्वर ने उभारा था परन्तु कई लुच्चे लोगों ने कहा यह जन हमारा क्या उद्धार करेगा और उन्होंने उसको तुच्छ जान और उसके पास भेट न लाए तो भी वहां सुनी अन्सुनी करके चुप रहा